हम लोग कर रहे हैं ज्योग्राफी में अपने आगे का लेक्चर्स, यानी कि अभी तक जो है हमने क्लाइमेटोलॉजी, ओशनोग्राफी और वेजिटेशन कर लिया है। तो अब हम आज करेंगे अपना जियोमॉर्फोलॉजी, यानी कि अर्थ के बारे में हम देखेंगे क्या क्या चीज़ें हैं, किस प्रकार से जो है अर्थ बनी हुई है और अर्थ में किस प्रकार से जो एक तरीके से पूरा जो अर्थ के अंदर का सिस्टम है वो कैसे कार्य करता है, और उसके बाद उसके ऊपर जो टेक्टोनिक प्लेट्स होती हैं, जो परतें होती हैं, वो किस प्रकार से चलती हैं, ये सारी चीज़ें हम जो है आने वाले अपने लेक्चर्स में देखेंगे। तो आज हम लोग शुरू करेंगे अपने अर्थ के इंटीरियर से, यानी कि अर्थ के अंदर क्या है, ठीक है। तो जो है आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको जो है सारे कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएँ, क्योंकि आने वाले जो भी वीडियोज़ होंगे ना उसके अंदर हम इन कॉन्सेप्ट को यूज़ करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ जो है ये है हमारी अर्थ, ठीक है। और हमने जो था पहले अर्थ के बाहर का देखा था किस प्रकार से उसका एटमॉस्फेयर होता है, पर अब हम अंदर देखेंगे और आप देखिए अंदर भी एक संरचना दिखाई देगी आपको, है ना। तो सबसे ऊपर होता है क्रस्ट, जो सबको पता ही है, ठीक है, क्रस्ट, और फिर होता है मेंटल, फिर होता है आउटर कोर और फिर होता है इनर कोर। तो इस प्रकार से होता है। पर इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको एक क्रम वाइज याद होना चाहिए, और दूसरी चीज़ क्या है कि आपको इनका डेंसिटी थोड़ा सा समझ में आना चाहिए। देखिए सबसे अंदर जो होगा ना वो सबसे ज़्यादा डेंस होगा, सीधा सीधा कॉन्सेप्ट है। अगर मान लो आप यहाँ पे 3 मेटल मान लो आप पिघला के रख दो एक जार के अंदर, मान लो एक आपका ये जार है और आप इसके अंदर 3 मेटल ऐसे घोल के डाल दो, थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि जो हल्का होगा वो ऊपर आ जाएगा, जो उससे भारी होगा वो नीचे होगा, जो सबसे भारी होगा उसके नीचे होगा। तो इसी प्रकार से अर्थ के अंदर भी है। अर्थ शुरू में बहुत गर्म थी और जो भी सबसे हैवी था, यानी कि जो इस एरिया में पाया गया वो सबसे ज़्यादा हैवी था और वो डेंस था, तो वो यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो ये चीज़ हमको याद रखना है। उसके बाद क्या है कि हमें इसके बारे में पता कैसे चलता है, तो ठीक है, तो 5 रीजंस हैं जिसकी वजह से हमको अर्थ के अंदर के बारे में काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन पता चलती है। पर ये डायरेक्ट रीजंस नहीं है, क्योंकि आज तक जो सबसे ज़्यादा गहराई में खोदा गया है वो शायद 13 किलोमीटर या 12 किलोमीटर तक ही खोदा गया है रशिया में, ठीक है। तो वो ज़्यादा तो नहीं है, क्योंकि अगर आप देखें अर्थ की जो है वो गहराई बहुत ज़्यादा है ना, आप देखिए 6000 किलोमीटर तक है, तो मतलब 12 किलोमीटर तो कुछ भी नहीं हुआ इसके सामने, है ना, हम तो क्रस्ट भी पार नहीं कर पाए। तो हमें अंदर के बारे में फिर पता कैसे चला, ये जो डायग्राम हम देख रहे हैं ये हमें कैसे पता चला, तो इसके कई सारे रीजंस थे। जैसे कि पहला जो सोर्स था हमारे पास था वो था कि जैसे जैसे कोई भी चीज़ होती है उसके अंदर से अगर माने जो अर्थ के अंदर से जो वॉल्केनोज़ निकल रहे थे बाहर, जब सतह पे देखते थे हम वॉल्केनोज़ होते हैं ना, जो लावा जहाँ से निकलता है वो थे, या कुछ ऐसी जगह जहाँ पे गर्म पानी के फव्वारे थे, हॉट स्प्रिंग्स या गीज़र्स थे, वहाँ पे हमको ये पता चला कि अर्थ जो अंदर है ना वो ज़्यादा गर्म है, ठीक है, टेम्परेचर जो है अंदर वो ज़्यादा है, ठीक है ना, कि तभी तो ये बाहर गर्म होकर निकल रही है। दूसरी चीज़ हमें ये पता चली कि ये फोर्सफुली बाहर निकल रही है, यानी कि ऐसा नहीं कि ऐसे बस ऐसे निकल गई, ये जो है अंदर से निकल रही है और काफ़ी फुहारे मार मार के निकल रहे हैं ना, ऐसे निकलती है ना गीजर्स या वॉल्केनो। तो ये भी पता चला हमें अंदर प्रेशर भी ज़्यादा है। तो दो चीज़ें हमको यहाँ से पता चल जाती हैं, ठीक है ना, यही पॉइंट बताया गया है। फिर सेस्मिक वेव्स के बारे में बताया गया है। सेस्मिक वेव्स क्या होती हैं, जैसे मान लीजिए जब अर्थक्वेक आता है ना, तो अर्थक्वेक से बहुत तरह की वेव्स निकलती हैं, है ना, जो उसके अंदर निकलती हैं, और जब वो सरफेस पर पहुँचती हैं तो वो अलग बन जाती हैं, तो वो जो है मतलब तोड़ फोड़ भी मचाती हैं, बिल्डिंग्स गिर जाती हैं, इस तरीके से होता है ना। और तो ये सारी वेव्स जो है इनके वजह से भी जब स्टडी करी गई अलग अलग इंस्ट्रूमेंट से, तो हमको पता चला कि अंदर जो है कहाँ पे सॉलिड है, कहाँ पे लिक्विड है, कहाँ पे कौन सी चीज़ें। तो इस प्रकार से जो है हमें जो अर्थ है उसके अंदर के बारे में इंफॉर्मेशन पता चला। और वेव्स की कुछ अपनी गति भी होती है, है ना, तो कहीं पे गति तेज़ हो गई थी, कहीं पे गति कम हो गई थी। अब जैसे मान लो ये अर्थ है, कैसे नापेंगे, यहाँ पे एक इंस्ट्रूमेंट लगा दिया, यहाँ पे एक इंस्ट्रूमेंट लगा दिया, यहाँ पे एक इंस्ट्रूमेंट लगा दिया, अर्थ में एक यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट ऊपर लगा दिया। अब यहाँ से इन्होंने वेव छोड़ी, जब इन्होंने यहाँ से वेव छोड़ी तो क्या हुआ, जब वेव जो है लड़के यहाँ निकल गई, कोई वेव यहाँ निकल गई, यहाँ पे वेव नहीं मिली, तो इनको पता चल गया कि जो ये वेव थी ये जो थी कभी भी सॉलिड को पार नहीं करती है, तो ये जो है यानी कि बीच में कुछ ना कुछ सॉलिड है। समझ में आया आपको बात। तो इस प्रकार से इन्होंने अलग अलग सेस्मिक वेव्स के बारे में पता किया। अभी हम आगे देखेंगे कौन कौन सी होती हैं, तो पहले हमें समझ लेना चाहिए कि अंदर कैसे इन्होंने पता किया कहाँ पे इलास्टिक है, कहाँ डेंस है, है ना। तो ये सारी चीज़ें होंगी। फिर होता है मीटियोराइट्स। मीटियोराइट्स कौन होते हैं, जो उल्का पिंड होते हैं जो कि धरती पे गिर जाते हैं, है ना, वो होते हैं मीटियोराइट्स। तो इन मीटियोराइट्स की वजह से भी हमको पता चला कि जो अर्थ थी ना वो, या कोई भी उल्का पिंड आके अर्थ पे गिर रहा है, वो दोनों ही चीज़ें जो हैं तभी बनी होंगी। अर्थ हो या कोई भी मीटियोराइट हो या जितने भी प्लैनेट्स हैं, वो हमेशा सृष्टि के प्रारंभ में बने, ठीक है। तो उस समय जो था वो जो भी नेबुलर क्लाउड था, मतलब जिस क्लाउड से वो बने, हाइड्रोजन हीलियम जो भी जिससे भी, वो एक ही होगी, उसकी संरचना भी एक ही होगी, है ना, संरचना भी उसकी सेम होगी। तो जो इसकी संरचना होगी कहीं ना कहीं वो अर्थ की संरचना से भी मिलती होगी, पर ये छोटा है ये बड़ा है। तो इससे भी हमको थोड़ी बहुत चीज़ें पता चलती हैं कि अर्थ के अंदर क्या क्या और चीज़ें हो सकती हैं। तो एक तो ये रीज़न हो गया। फिर एक है ग्रेविटेशन। ग्रेविटेशन जो होता है ना वो हर जगह अलग है अर्थ पे, है ना। अगर आप पोल्स पे चले जाएँ थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है, और जब इक्वेटर पे आ जाइए थोड़ा डिफरेंट हो जाता है। तो ऐसा क्यों हो रहा है, इसकी वजह से पता चला। फिर हमने देखा मैग्नेटिक फील्ड एक अर्थ के अंदर से बन रही है, है ना, जो अर्थ में मूव कर रही है अर्थ के चारों तरफ। तो ये मैग्नेटिक फील्ड क्यों बन रही है, यानी कि कोई ना कोई अंदर मेटल है या कुछ है। तो इन सारी चीज़ों की वजह से हमको अर्थ के इंटीरियर के बारे में पता चलता है। तो पहला जो हमने अभी पढ़ा वो अर्थ का इंटीरियर किस प्रकार से अलग अलग डेंसिटी में टूटा हुआ है उसके बारे में, और कैसे हमको पता चलता है। अब हम देखेंगे कि कैसे डिफाइंड है, ठीक है। तो पहले उसके पहले हम देखेंगे सेस्मिक वेव्स के बारे में। तो देखिए सबसे पहली चीज़ क्या होती है, जो सेस्मिक वेव्स होती हैं, देख रहे हैं आप, वेव ऑफ एनर्जी। वेव क्या है, कोई एक एनर्जी ही तो है वेव जो मूव कर रही है। और ये क्या कर रही है, ये अर्थ के लेयर से मूव करती है। यहाँ पे अर्थ की अलग अलग लेयर्स हैं जैसे हमने डिस्कस किया था। तो ये जो है सेस्मिक वेव्स ऐसे मूव करती है, और ये किसके द्वारा बनती है, या तो कोई अर्थक्वेक आ गया हो, है ना, या तो अर्थक्वेक आ गया, अभी मैं बताऊंगा अर्थक्वेक कैसे आता है, है ना, या तो कोई अर्थक्वेक आ गया हो, या कोई जो है ज्वालामुखी फट गया हो, है ना, ज्वालामुखी जो है वो फटा हो। तो ज्वालामुखी जब फटेगा तो क्या होगा, मान लो जैसे आप बहुत तेज़ी से आपको अपनी टेबल हिलाएं तो क्या होगा, आसपास की चीज़ें भी तो हिलने लगेंगी ना, तो टेबल पे होंगी वही। तो ज्वालामुखी जब फटेगा तो कहीं ना कहीं अपने पास से ट्रेमर्स निकालेगा, ट्रेमर्स निकालेगा ना, कंपन निकालेगा, तो उसकी वजह से आसपास की चीज़ें भी हिलेंगी। तो इसकी वजह से भी सेस्मिक वेव्स बनती हैं। ये जो हिलती हैं वो किसकी वजह से, सेस्मिक वेव्स की वजह से। ऐसी मैग्मा मूवमेंट हो गया, या पत्थर गिर गए बड़े बड़े, या लैंडस्लाइड हो गई, है ना, इन सब चीज़ों की वजह से भी सेस्मिक वेव्स बनती हैं। या फिर हाइड्रोजन बम फोड़ दिया या एटम बम फोड़ दिया या कोई मिसाइल फोड़ दी हैवी। देखा ना आपने बैरूट में एक ब्लास्ट हुआ था एक अभी रिसेंटली लेबनान में, देखा कितना बड़ा ब्लास्ट हुआ था, तो आसपास की जो थी शीशे तक टूट गए थे। तो वो क्यों फूटे थे, क्योंकि वहाँ से क्या है, वेव्स निकली थी, सेस्मिक वेव्स, ठीक है ना। तो ये सारे रीजंस हो गए जिसकी वजह से सेस्मिक वेव होती है। बस आपको पता होना चाहिए सेस्मिक वेव होती क्या है, पूछा नहीं जाएगा, ठीक है। तो अब आगे पूछा क्या जाएगा वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो अभी क्या होता है, जब अर्थक्वेक आता है ना, अर्थक्वेक, तो अर्थक्वेक में बेसिकली क्या होता है कि अर्थक्वेक जहाँ पे आया होता है उस पॉइंट को बोलते हैं फोकस, ठीक है। ये होता है फोकस, और इस फोकस को एक और नाम से जाना जाता है जिसको कहते हैं हाइपोसेंटर। याद रखिएगा इस पॉइंट को, है ना। और ये तो हो गया धरती के अंदर, और जो हाइपोसेंटर के ऊपर जो पॉइंट होता है जहाँ पे अर्थक्वेक आया होता है उसके जस्ट ऊपर जो पॉइंट होता है, जैसे मान लीजिए आपके घर के 10 किलोमीटर नीचे आया अर्थक्वेक, है ना, तो वहाँ पे जो पॉइंट होगा उसे हाइपोसेंटर बोलेंगे, और आपका घर क्या हो गया, एपी सेंटर हो गया। तो ये पॉइंट आपको दोनों याद रखने हैं, ये पूछ लिया जाता है एग्जाम में डायरेक्टली, ठीक है। और फिर दूसरी चीज़ क्या है, कैसे आता है मैं बताता हूँ। देखिए ये एक क्या है, ये एक प्लेट है। हम प्लेट्स के बारे में आगे पढ़ेंगे बाद में। इसके ऊपर ना बहुत सारी कंट्रीज़ भी हो सकती हैं, ओशन भी हो सकता है, इस तरीके से, है ना। ये सारी चीज़ें इसके ऊपर बनी होती हैं। अब जैसे मान लो ये प्लेट एक है, एक ये प्लेट है। अब ये प्लेट क्या कर रही है, कन्वर्ज कर रही है, ये इधर जा रही है या इधर जा रही है, या फिर डाइवर्ज कर रही है, ये नीचे जा रही है, देख रहे हैं ना यहाँ पे एरो भी बना है, ये ऊपर जा रही है। तो होता क्या है, क्योंकि अभी एकदम ऐसा तो नहीं होगा कि एकदम ही फ्रिक्शनलेस होंगी, एकदम चिपकी होंगी, तेल लगा है इसके अंदर, ऐसा तो कुछ भी नहीं है, है ना। कहीं ना कहीं जो होगा एक रगेडनेस होगी, एक बीच में कुछ ना कुछ सॉलिड पार्टिकल्स होंगे, है ना, कुछ ना कुछ तो होगा ही। तो जो है इस प्रकार से रहेंगी। तो ये क्या होता है कि जब ये ऐसे रगड़ खाती है ना, तो आप देखो अगर आप हाथ अपने एकदम आप अपने हाथ में कोई मतलब कोई ऐसी चीज़ पकड़ लो, जैसे कि दो पत्थर पकड़ लो, ठीक है, तो आप हल्का सा पत्थर को दोनों को रगड़ेंगे, पत्थरों को साथ में, तो आपको दिखाई देगा कि बहुत मुश्किल हो रहा है पत्थरों को रगड़ना, हल्का सा पत्थर कहीं ना कहीं बहुत घर्षण कर रहे हैं, है ना। तो एक समय आता है जब यहाँ पे ना ये घर्षण जो होता है ना रुका रहता है, स्टॉप रहता है, पर कुछ देर के मूवमेंट के बाद ये एकदम से हिल जाते हैं, है ना, एकदम से हिल जाता है, एकदम से समझ लीजिए आप हिल जाएगा जब कोई चीज़ ऊपर नीचे हो गया एकदम से, तो क्या होगा, एक यहाँ से एकदम से ट्रेमर्स पैदा होंगे। ये जो ट्रेमर्स होते हैं ना, ये जो ट्रेमर पैदा हो रही हैं, ये जो वेव्स पैदा हो रही हैं, इन्हें ही बोलते हैं सेस्मिक वेव्स या अर्थक्वेक की जो वेव्स होती हैं, ठीक है, अर्थक्वेक्स की जो वेव होती हैं। बस आपको समझ में आना चाहिए कि कैसे ये पैदा हुई। तो ये जो मैंने आपको बताया ना, ये आपको थोड़ा सा अंडरस्टैंड होना चाहिए कि किस प्रकार से जो है ये आई। ओके, तो यहाँ पे देखिए अलग अलग एक जगह से रुकी हुई थी, एकदम से धक्का मारने का प्रयास चल रहा था, पर जैसे ही वो छूटा तो उसके वजह से क्या हुआ, रिलीज हुई एनर्जी और उसकी वजह से वेव्स बन गई, बस, ठीक है। और जो पॉइंट मैंने आपको बताया वो इंपॉर्टेंट है। फिर क्या होती है, कौन कौन सी टाइप्स ऑफ वेव्स होती हैं, अर्थक्वेक वेव्स कौन सी होती है? देखिए दो तरह की वेव्स होती हैं, एक होती है आपकी सरफेस वेव्स और एक होती है आपकी बॉडी वेव्स, ठीक है। दो ही वेव्स होती हैं, एक क्या हो गई, एक हो गई आपकी बॉडी वेव्स, ठीक है, और एक हो गई आपकी सरफेस वेव। अब बॉडी वेव का क्या मतलब हुआ? बॉडी वेव का मतलब जो बॉडी के अंदर हो। यहाँ किसकी बॉडी की बात हो रही है? यहाँ पे अर्थ की बॉडी की बात हो रही है, तो जो अर्थ के अंदर है, ठीक है, अंडर अर्थ या इनसाइड अर्थ समझ लीजिए, ठीक है। और जो अर्थ के ऊपर है तो अबव अर्थ हो गई, ठीक है। तो ये दोनों तरह की वेव्स हो गई। इसमें दो तरह की और होती हैं बॉडी वेव्स में, एक होती है पी वेव, एक होती है एस वेव। इसमें होती है एक रेलिक और एक होती है लव वेव। तो अभी हम देख लेते हैं दोनों, ठीक है। तो ये तो है बॉडी वेव्स के बारे में मैंने आपको बता दिया, जो अर्थ के अंदर होती हैं, हर डायरेक्शन मूव करती हैं। फिर इसमें आती है पी वेव। पी वेव क्या होती है? लॉन्गिट्यूडनल इन नेचर होती है, कॉम्प्रेशनल वेव्स होती हैं या प्रेशर वेव होती हैं। देखिए कैसे होती हैं, लॉन्गिट्यूडनल वेव्स हैं, क्या हो रहा है, पार्टिकल ऐसे ऐसे नहीं चल रहा है, पार्टिकल ऐसे ऐसे चल रहा है, है ना। ये जैसे मान लो ये पार्टिकल है, ये आगे गया फिर पीछे गया, तो यहाँ का जो पार्टिकल है उसको धक्का देगा, फिर ये आगे जाएगा, ये पीछे जाएगा, फिर इसको ये आगे देगा धक्का, ये आगे जाएगा, ये पीछे जाएगा। तो पार्टिकल जो है वो यहीं पे ही है। अब दिख रहा है पार्टिकल अपने अपने मूवमेंट पे यहीं पे ही कर रहे हैं, ज़्यादा आगे नहीं जा रहे हैं। तो यही जो होते हैं, ये देखिए आपको यहाँ पे दिख भी रहा होगा, ये जो होते हैं लॉन्गिट्यूडनल वेव्स कहलाती है। कंप्रेशनल हो रही है क्योंकि देखिए यहाँ पे कंप्रेशन भी हो रहा है, और प्रेशर वेव्स है क्योंकि प्रेशर भी पैदा कर रही हैं। तो इस तरीके से जो होती है इनके वाइब्रेशन होता है, ठीक है। समझ में आ गया, ईजी है। फिर एस वेव में देखो वाइब्रेशन कैसे होता है, जैसे आपको नदी में दिखता है, ठीक है, रिपल्स दिखते हैं ना सरफेस ऑफ वाटर में, बिल्कुल वैसा एस वेव में होता है। तो ये हो गई पी वेव्स, ये हो गई एस वेव्स, याद रहेगा। ये दोनों किस में आती है, बॉडी वेव्स में, ठीक है। फिर और क्या होता है, पी वेव्स जो होती हैं, ये जो होती हैं पी वेव्स, पी वेव्स जो होती हैं वो सारे मीडियम में मिलती हैं, ठीक है। ऐसा नहीं होता कि सिर्फ आपको एक ही मीडियम में मिले, है ना, ये सारे मीडियम में आपको दिखाई देंगी। पर जो एस वेव होती है ना वो सारे मीडियम में ट्रेवल नहीं करती है, तो यह पॉइंट आपको ध्यान रखना। तो पी वेव जो है वो प्रेजेंट, पी से याद रखना प्रेजेंट इन ऑल, ठीक है, प्रेजेंट इन ऑल, ये ध्यान रखना। और सबसे ज़्यादा वेव्स किस वेलोसिटी किस में होती है, सबसे ज़्यादा सॉलिड में, फिर लिक्विड में, फिर गैस में, क्योंकि पार्टिकल पास पास हैं तो इसलिए इसमें सबसे ज़्यादा, तो याद रखना, ठीक है। ये पॉइंट याद हो गया ना। अब एस वेव्स में हमने आपको बता ही दिया, एस वेव्स किस में ट्रैवल नहीं करता, अभी मैं आपको आगे दिखाता हूँ, ठीक है। फिर पी वेव्स जो होती हैं ट्रैवल फास्टर करती हैं एस वेव से, ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। कितनी तेज चलती हैं, 1.7 टाइम्स फास्टर चलती हैं, ठीक है। तो S waves are transverse, shear waves भी बोलते हैं एस वेव को, ये बात पॉइंट आप ध्यान रखना, ठीक है। एस वेव्स को क्या बोलते हैं, ट्रांसवर्स वेव्स भी बोलते हैं और शियर वेव्स भी बोलते हैं। यहाँ पे हमने देखा था ना ट्रांसवर्स वेव्स, इसी के आगे लिख लो शियर वेव्स, और इनको सेकेंडरी वेव्स भी बोलते हैं। तो एस से सेकेंडरी एस वेव्स हो गई, पी से प्राइमरी, पी से प्राइमरी हो गया, प्राइमरी वेव्स हो गई, ठीक है। ये पॉइंट हो गया यहाँ पे। फिर उसके बाद क्या दिया हुआ है, सेकेंडरी वेव्स जो होती हैं और S waves are called transverse wave और शियर वेव, और वही चीज़ हो गया, डिस्टॉर्शनल वेव्स भी इनको कहते हैं। तो तीन नाम हमको एस वेव्स के मिल गए, एक तो कौन सा हो गया, एक तो सेकेंडरी वेव हो गया, ठीक है, जो उसका नाम जहाँ से आया ही है। फिर एक हो गया आपका ट्रांसवर्स ट्रांसवर्स वेव, क्योंकि ये ऐसे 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 करके चलती है, ऐसे ऐसे नहीं चलती है, ठीक है ना। तो और एक इसका नाम क्या हो गया, एक इसका नाम हो गया शीयर वेव, ठीक है, और एक इसका नाम हो गया डिस्टॉर्शनल वेव। तो ये नाम आपको ध्यान रखने हैं। कहाँ चले गए हम लोग, डिस्टॉर्शनल वेव्स, ठीक है। तो लिख समझ गए ना आप, तो ये चीज़ है। फिर एस वेव्स के बारे में मैंने आपको बता दिया। फिर एक आती है सरफेस वेव्स। तो ये तो हो गई बॉडी वेव्स, यानी कि अर्थ है, जैसे मान लीजिए आपका अर्थ है, तो यहाँ पे मान लीजिए कंपन हुआ कोई, मतलब कुछ अर्थक्वेक आया, तो ये वेव्स इस तरीके से बॉडी के अंदर से बाहर जाएंगी, ठीक है, बॉडी के अंदर से बाहर जाएंगी। एस वेव इसको भी पार कर जाएगी, सॉरी पी वेव इसको भी पार कर जाएगी, एस वेव नहीं करेगी। तो इस तरीके से, और ये अर्थ के सरफेस पे आएंगी। अब क्या हुआ, जब ये अर्थ की सरफेस पे आती है ना, तो इनका थोड़ा सा नेचर चेंज हो जाता है। इनको हम बोलते हैं एल वेव या इनको हम बोलते हैं रेलिक वेव्स, ठीक है, ये दोनों नाम होते हैं इनके। तो अब देखिए, body waves interact with the surface and generate a new set of wave. एक नई वेव बनती है जिसको हम क्या बोलते हैं, सरफेस वेव्स। और ये कैसे चलती हैं, ये वेव जो होती हैं सरफेस पे चलती हैं, ठीक है। जो हमारी सरफेस है, जैसे मान लीजिए सरफेस है, इस सरफेस पे चलेंगी ये, ठीक है, सरफेस के अंदर नहीं चलेंगी क्योंकि अंदर से तो आई हैं बॉडी वेव्स, ठीक है। लव वेव्स क्या होती हैं, इस faster surface wave move ground from side to side, मतलब ये सरफेस पे चलती है, थोड़ा तेज चलती हैं, ठीक है। रेलिक वेव्स क्या होती हैं, these waves rolls along the ground like a wave across a lake. तो जो लेक होता है या वेव होती है पानी में, वो किस प्रकार से ऐसे ऐसे करके चलती है ना, ऐसे ऐसे घूमती रहती है। जब वो तट के पास आती है तो वो छोटी हो जाती है और फिर टूट जाती है। इसी प्रकार से ये जो होती हैं आपकी एस वेव्स, ये रेलिक वेव्स, ये भी ऐसी घूम घूम के चलती हैं। ये वाला मत देखो, ये देखना है यहाँ तक, ठीक है। तो ये इस तरीके से चलती हैं और इसी की वजह से सबसे ज़्यादा, अब जब इस तरीके चलेगी, मान लो आपका घर ऐसे यहाँ खड़ा है तो टूट जाएगा ना, तो इसी वजह से टूट टाट जाता है सारा चीज़ें। अब देखो यहाँ पर डायग्राम कितना बढ़िया बना हुआ है। ये पी वेव है, देखो पी वेव कैसे जा रही है, दिख रही है आपको एकदम ऊपर। और ये देखो एस वेव कैसे जा रही है, एकदम ऐसे ऐसे करके मैंने बताया था ना। और ये देखो एकदम बिल्कुल, इसमें कोई मूवमेंट नहीं दिखाई देगा आपको, कोई ट्रांसवर्स मूवमेंट नहीं दिखाई देगा, इसमें सीधा मूवमेंट दिखाई देगा। इसी प्रकार से कौन सी है ये लव वेव, देखो लव वेव किस तरीके से चल रही है, दिख रही है ना आपको। और यहाँ पे देखो रेलिक वेव देखो किस तरीके से चल रही है, एकदम ऐसे ऐसे गोल गोल घूम के चल रही है ना। तो यही इसके अंदर मैंने आपको समझाया है, ठीक है। तो इस बात आप ध्यान रखिएगा। तो ये हो गया। अब ये तीनों चारों वेव्स हमने पढ़ ली। उसके बाद क्या है, emergence of shadow zone, P waves and S waves. देखिए ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, आपको बस ये इसमें दो तीन चीज़ें हैं वो देख लोगे आप तो कवर हो जाएगा आपका टॉपिक। देखिए जो एक कोर है ना, कोर क्या होता है, कोर होता है सॉलिड, ठीक है ना। तो जो सॉलिड होता है कोर, इससे ना कभी भी एस वेव पास नहीं करती है, तो इसलिए जो है no direct S wave received here. आप देख रहे हैं कोई भी एस वेव का शैडो जोन है तो 103 डिग्री से लेके 103 डिग्री तक। पर यहाँ पे अगर अर्थक्वेक आया, मतलब कहने का मतलब देखो कैसे है, अर्थक्वेक यहाँ पे आया, अब मान लो एस वेव में चलना चलने चालू करी तो ये इसको पार नहीं कर पाएगी, है ना। पर अगर ये ऐसे जाएगी तो इसको पार ये कर जाएगी, ये इस तरीके चलता है, ठीक है। अब आ जाओ इधर, आप पी वेव का शेडो जोन देखो कैसे रहता है। अब जैसे मान लो यहाँ से चली, पी वेव क्या करेगी, ये तो सॉलिड से पार कर सकती है, परंतु जब ये सॉलिड को पार करती है ना तो हल्का सा इसके अंदर क्या आ जाता है, डिफ्लेक्शन आ जाता है, ठीक है। जब अंदर से हल्का सा डिफ्लेक्शन आता है तो ये कहाँ से कहाँ तक बनती है, 142 डिग्री से लेके 142 डिग्री तक रहती है। और इसका भी एक शेडो जोन है जो कि है 142 से लेके 103 डिग्री तक। तो ये इसका शेडो जोन है। तो इससे हमको ये पता चलता है कि वेव जो है अगर ये ऐसी चली गई होती तो हमें ये पता नहीं चलता कि ये अंदर सॉलिड है, पर अब हमें इसके वजह डिफ्लेक्शन की वजह से पता चल गया कि अंदर एक सॉलिड मास भी है। क्योंकि यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो मास था वो हल्का सा सेमी लिक्विड था, सेमी मोल्टन था लिक्विड, पर यहाँ पे क्या हुआ, कोर से जो है जब वो गया तो इस तरीके से उसके अंदर चेंजेस हो गए, ठीक है ना। तो zone between this and this is called represented shadow zone of the types of wave. तो ये आपको यहाँ पे पॉइंट समझ में आ गया होगा ना। मेन इसके अंदर यही पॉइंट था कि शेडो जोन जो है एस का जो है वो कोर की वजह से ज़्यादा बड़ा बनता है और पी का जो है वो छोटा बनता है, और पी जो होता है हल्का डिफ्लेक्ट कर जाता है कोर की वजह से। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रहेगा। ओके, यहाँ तक मैंने आपको समझा दिया। उसके बाद आता है अर्थ क्रस्ट के बारे में, ठीक है। तो अभी हम अर्थ क्रस्ट देखते हैं, अर्थ क्रस्ट के बारे में देखते हैं। तो अर्थ का जो क्रस्ट है या अर्थ के अंदर की भी जो चीज़ें, मेंटल वेंटल सब कुछ देखेंगे इसमें, ठीक है। तो जैसे ये देखो, ये हमारी अर्थ है, अर्थ के ऊपर आपको एटमॉस्फेयर दिख रहा है, उसके नीचे आपको एक पतली सी लेयर दिखाई देगी। ये जो पतली सी लेयर दिखाई दे रही है ना, ये आपका क्या है, ये आपका क्रस्ट है। फिर उसके बाद शुरू होता है आपका अलग अलग मेंटल हो गया जैसे, फिर आपका जो है कोर, इनर कोर हो गया, कोर हो गया, आउटर कोर हो गया, तो इस तरीके से बना हुआ है। अभी हम आगे इसको और डिटेल में देखते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका अलग अलग जो है किस तरीके से देखो, ओशियानिक क्रस्ट जो होता है बेसाल्टिक रॉक से बना होता है और कॉन्टिनेंटल क्रस्ट जो होता है ग्रेनाइटिक रॉक से बना। अब याद कैसे रहेगा, देखो कॉन्टिनेंट पे क्या उगती है, ग्रास उगती है, ठीक है। तो यहीं पे मिलेगा ग्रेनाइट। ये पत्थर याद रखना, एग्जाम में पूछा जाता है डायरेक्टली कि जो ओशन, जो कॉन्टिनेंटल जो है वो कॉन्टिनेंटल जो कॉन्टिनेंट्स हैं वो किस चीज़ से बने, तो याद रखना ग्रेनाइट से बने हुए हैं, ठीक है। स्पेलिंग गलत है पर याद रखना ग्रेनाइट से बने हुए हैं, ठीक है। तो granite, G for grass, G for granite. और ओशियानिक क्रस्ट किससे बना हुआ है, बेसाल्टिक से। यहाँ पे क्रस्ट की क्या मतलब है, क्रस्ट का मतलब है यहाँ पे जो अंदर का पूरा मतलब सॉइल है या जो रॉक्स हैं या जो अंदर मिनरल्स हैं, है ना, उन सब चीज़ों की बात हो रही है। ओके, सॉइल हैं या जो रॉक्स हैं, मैं कलर चेंज करता हूँ, रॉक्स हैं या जो अंदर मिनरल्स हैं वो सब, या जो अंदर का पूरा कॉन्स्टिट्यूएंट है ना, यानी कि जो अंदर किस तरीके से बना हुआ है वो किन सारी चीज़ों से बना हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है कि वो बसाल्टिक रॉक्स हैं और ये ग्रेनाटिक रॉक्स हैं, इनको ऐसे बोलते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। उसके बाद ये जो डायग्राम है ना, ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है, क्योंकि इसी में जो है आपको पूरा जो है एक तरीके से दिखाई देगा कि किस प्रकार से जो है पूरा जो डिमार्केशन हुआ है वो कैसे हुआ है, ठीक है। तो देखो आप सबसे ऊपर तो अर्थ हो गई, यहाँ पे आपका घर, ठीक है। अब आ जाओ इसके नीचे, इसके नीचे जो लिथोस्फीयर है वो आपको दिखाई देगा। देखो आपको दिख रहा है लिथोस्फीयर, क्रस्ट और अपर मेंटल पार्ट जो होता है, सॉलिड मेंटल पार्ट, वो जो होता है क्या होता है आपका, एक तरीके से लिथोस्फीयर कहलाता है। ये बात ध्यान रखना, लिथोस्फीयर सिर्फ क्रस्ट नहीं होता है, अपर मेंटल पार्ट भी लिथोस्फीयर होता है। उसके नीचे आता है एस्थेनोस्फीयर, ठीक है। अब देखिए ये थोड़ा सा सॉलिड पार्ट है, ये आपको पता है ना, ये सॉलिड है, ठीक है, क्योंकि आप सॉलिड पे तो रहोगे, ठीक है, सॉलिड पार्ट है। यहाँ पे क्या होता है, ये थोड़ा सा एस्थेनोस्फीयर जो होता है वो हल्का सा सेमी मोल्टन होता है। आपने कभी देखा है कि कभी लोहा पिघला देखा है? बस वैसे ही समझ लो, अब लोहा पिघला होता है एकदम, समझ लो ऐसे जैसे, है ना। तो वह यहाँ पे वो आ गया। फिर मेंटल आता है, वो मेंटल जो होता है वो थोड़ा सा लिक्विड स्टेट में होता है, और उसके बाद जो है आपके अलग अलग लेवल आते हैं। फिर जैसे इसके अंदर यहाँ पे जो है मेंटल का ये चल रहा है, फिर आ जाता है कोर। यहाँ पे देखो कोर का लिक्विड पार्ट है और यहाँ पे क्या है, सॉलिड पार्ट है। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर इस तरीके से डिफाइंड हैं, तो आपको याद होना चाहिए एस्थेनोस्फीयर कहाँ पे है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पे क्रस्ट की थिकनेस क्या है, ये इंपॉर्टेंट है, ये वेरी करती है वैसे क्रस्ट की थिकनेस, और लिथोस्फीयर किस चीज़ को मिला के बनता है, ये तीन पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद देखो क्रस्ट जो होता है, अब देखो एक बात बताओ, ये आपका कॉन्टिनेंट है, ठीक है, ये कॉन्टिनेंट नीचे गया, उसके बाद आपका ओशन शुरू हो गया, समझ में आ रहा है, दिख रहा है आपको कॉन्टिनेंट है, दिख रहा है, और यहाँ पे आपका ओशन शुरू हो गया, और यहीं पे ही आपका नीचे आपका क्रस्ट खत्म हो जाता है। अब बताओ मोटाई कहाँ पे सबसे ज़्यादा है, यहाँ पे सबसे ज़्यादा है और यहाँ पे कम है। तो यहाँ पे यही बात करी जा रही है कि थिकनेस जो होती है क्रस्ट की वो वेरी करती है, है ना, एक जैसी नहीं होती है। तो 5 से 30 किलोमीटर होती है यहाँ पे आपके, यहाँ पे थोड़ा सा मोटी मतलब कम मोटी होती है, और यहाँ पे कितनी होती है 50 टू 70। और हमने अभी तक क्या पढ़ा था, यहाँ पे किस तरह का रॉक्स पाए जाते हैं, ग्रेनाइटिक रॉक्स पाए जाते हैं, ग्रेनाइटिक रॉक्स, और यहाँ पे कौन से बेसाल्टिक रॉक्स पाए जाते हैं, ठीक है ना। ये पॉइंट आपके ध्यान रहेगा। तो बस यही पॉइंट यहाँ पे लिखा है। फिर क्या लिखा है, continent crust is compose of lighter felsic like granitic rocks, ठीक है, और सिलिकेट रॉक्स, और मैफिक रॉक्स जो होते हैं ओशियनिक क्रस्ट में कौन से होते हैं, मैफिक रॉक्स होते हैं। यहाँ पे क्या है, मैफिक है। यहाँ पे कौन से रॉक्स पाए जाते हैं, मैफिक रॉक्स पाए जाते हैं, मैफिक रॉक्स, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना। और मैफिक में कौन से होते हैं, आयरन होता है और मैग्नीशियम सिलिकेट, ये इग्नियस रॉक्स भी हैं और इनको बेसाल्ट के फॉर्म में मिलते हैं ये, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं, ओके, ग्रेनाइटिक और बेसाल्टिक, ये पॉइंट अगर ध्यान रखेंगे तो बाद में आप और भी आगे पढ़ सकते हैं, जैसे सोडियम, पोटेशियम, एल्यूमिनियम सिलिकेट और ये आयरन सिलिकेट, आप इस तरीके से बना लेना। जैसे कि मान लो ये हो गया आपका कॉन्टिनेंटल क्रस्ट, तो यहाँ पे क्या मिलता है, ग्रेनाइटिक रॉक्स, ठीक है। और उसी के पास अगर आप देखेंगे आगे तो यहाँ पे कौन से मिलेंगे, सिलिकेट रॉक्स, और सोडियम, पोटेशियम और एल्यूमिनियम सिलिकेट करके जो रॉक्स होते हैं वो मिलते हैं। तो ये पॉइंट आपको ऐसे बना सकते हैं आप अपना, ठीक है। तो बस इतना ध्यान रखिए, ग्रेनाइटिक और यहाँ पे कौन से हैं, यहाँ पे जो है हमारे कौन से हैं, ग्रेनाइटिक हैं। ग्रेनाइटिक स्पेलिंग आप ठीक करना, मैं थोड़ा सा वही देख रहा था, ग्रेनाइटिक स्पेलिंग ए नहीं होगा यहाँ पे, ग्रेनाइटिक और जो है आपके बेसाल्टिक रॉक्स, ठीक है। उसके बाद दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है कभी कभी एग्जाम में, डायरेक्टली आपसे पूछा जाएगा कि सबसे ज़्यादा अर्थ क्रस्ट में, देखो यहाँ पे ध्यान से देखना, अर्थ क्रस्ट में सबसे ज़्यादा कौन सा एलिमेंट पाया जाता है, तो आपको याद रखना है कि ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद सिलिकॉन, उसके बाद एल्यूमिनियम, उसके बाद आयरन, उसके बाद कैल्शियम। आपको ऑक्सीजन याद रखना है, ठीक है। फिर अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा एलिमेंट अर्थ पे कौन सा पाया जाता है, तो फिर आंसर हो जाएगा आयरन पाया जाता है, ठीक है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। तो इसको याद करने का तरीका क्या है कि अर्थ क्रस्ट की बात जब हो, अर्थ क्रस्ट की, पहले अर्थ की बात हो तो अर्थ पूरी अर्थ हो गई, यानी अर्थ के ऊपर की भी बात हो रही है, तो iOS जो होता है ना वो क्या होता है आपका एप्पल होता है ना, एप्पल के अंदर सॉफ्टवेयर होता है iOS, तो एप्पल कहाँ उगेगा, अर्थ के ऊपर उगेगा, तो iOS याद रखना है आपको, आयरन, ऑक्सीजन और सिलिकॉन। तो ये हो गया iOS, ये कहाँ मिलेगा, पूरे अर्थ पे मिलेगा, ठीक है। और जो OSCIA है ना, OSCIA जो ऑपरेटिंग सिस्टम है CIA का, वो कहाँ पे मिलेगा, अर्थ क्रस्ट में मिलेगा, सिर्फ छुपा के बनाया गया है, क्रस्ट के अंदर बनाया गया है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और O से क्या है, ऑक्सीजन, S से सिलिकॉन, ठीक है। और CIA आपको याद रखना, CIA थोड़ा उल्टा है, तो कैल्शियम, आयरन और एल्यूमिनियम, तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, यहाँ से उल्टा है और फिर यहाँ से यूँ करके, मतलब याद करने के लिए, वैसे तो ऊपर से ही है, ठीक है। तो OSCIA, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये आपको याद हो गया। लिथोस्फीयर के बारे में फिर बात करते हैं। लिथोस्फीयर क्या होता है, जैसे मैंने आपको बताया इसके अंदर क्रस्ट होता है और अपर पार्ट ऑफ मेंटल होता है, यानी कि देखिए ये तो क्रस्ट हो गया, मान लो ये क्रस्ट है आपका, ठीक है, इसकी चौड़ाई जो भी हो गई 50 किलोमीटर मान लो एवरेज, इसके नीचे एक मेंटल का पार्ट होगा, वो भी इसमें जुड़ा होता है लिथोस्फीयर में। तो ये दोनों चीज़ें लिथोस्फीयर में आती हैं। फिर आ जाता है मेंटल। मेंटल में क्या होता है, ये 83% ऑफ the earth volume है एंड 67% ऑफ the mass, मतलब कि अर्थ का जो पूरा वॉल्यूम है, ऐसे वॉल्यूम, इसके अंदर 63% जो है वो किसके पास है, मेंटल है उसके अंदर, ठीक है। मतलब है तो वैसे मेंटल ऐसे, पर मैं आपको दिखा रहा हूँ पाई चार्ट बना के, ठीक है। तो मेंटल कितना है उसके अंदर, 83% वॉल्यूम है, सॉरी 83% वॉल्यूम है और 67% मास है अर्थ का। तो ये आपको पॉइंट याद रहेगा। Mantle is made up of osm, ये आपको ध्यान रखना है, ऑसम। यहाँ पे OSCIA, IOS और यहाँ पे ऑसम। और ऑसम क्या है, ऑक्सीजन का बना हुआ है, सिलिकॉन का बना है, मैग्नीशियम का बना है। याद हो गया, गुड। अब एस्थेनोस्फीयर आ जाओ। एस्थेनोस्फीयर क्या होता है, हल्का सा जो होता है वो वीक होता है, इसको कहते हैं वीक, मतलब सॉलिड नहीं है। तो इस, और ये कहाँ पे होता है, ये लिथोस्फीयर के नीचे होता है 80 से 200 किलोमीटर तक। और इसी के वजह से अब देखो, मान लो कोई भी चीज़ भारी भरकम अगर कुछ गिलगिले चीज़ के ऊपर रख दी जाए तो वो क्या होगा, हिलेगी। तो यही चीज़ होता है जब प्लेट्स के बारे में हम पढ़ेंगे ना, परतों के बारे में, तब यहाँ पे जो टेक्टोनिक प्लेट्स होती हैं वो इसीलिए मूव करती हैं क्योंकि उनके नीचे ये गिलगिला पदार्थ एस्थेनोस्फीयर बैठा हुआ है।
और ये जो होता है इनकी वजह से ये इधर उधर मूव करती हैं और काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। मैं आप आगे जब पढ़ेंगे तब देखेंगे, है ना, जब लड़ती हैं तो पहाड़ बनते हैं और काफ़ी कुछ चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो ये टेक्टोनिक मूवमेंट यही इसके अंदर बताया गया। मैकेनिकली वीक होती हैं, 80 से 200 किलोमीटर नीचे मिलता है ये अर्थ में, और ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। उसके बाद दिखा देता हूँ मैं आपको डायग्राम में, ये है एस्थेनोस्फीयर, दिख रहा है। तो ये हो गया ना 80 से आपका लगभग 80 से 200 किलोमीटर, इसके बाद ये शुरू होता है और यहाँ पे रहता है, ठीक है। सॉरी, ये बेसिकली 80 से 200 किलोमीटर इसकी चौड़ाई रहती है। यहाँ पे तो अलग अलग रहती है, हमने डिस्कस किया था। 80 से 200 किलोमीटर तक ये एस्थेनोस्फीयर रहता है, ओके। तो ये पॉइंट हो गया। उसके बाद हमारा आता है इनर कोर। तो हमने एस्थेनोस्फीयर हमने क्या क्या देख लिया, देखिए हमने ऊपर का क्रस्ट देख लिया, लिथोस्फीयर देख लिया, एस्थेनोस्फीयर देख लिया, मेंटल का थोड़ा सा पोर्शन देख लिया, ऑसम हमने पढ़ा था ना, OSM, oxygen, silicon और मैग्नीशियम। अब हम आ जाते हैं इनर कोर पे, और इनर कोर पे हम देखते हैं क्या होता है कि इनर कोर जो होता है ना वो आपका क्या करता है, इनर कोर जो होता है वो सेंटर में, अर्थ के सेंटर पे होता है। इसके अंदर मोस्टली क्या होता है, आयरन होता है और निकल होता है, इसलिए ये बना होता है नाइफ करके, इसका नाम याद रखिएगा, निकल और आयरन, सबसे ज़्यादा आयरन होता है, ठीक है। और अर्थ का जो इनर कोर होता है वो रोटेट करता है स्लाइटली फास्टर, यानी कि अगर मान लो अर्थ किसी स्पीड से कर रही है तो ये वाला और तेज करेगा स्पीड से, ठीक है। और जो घूम रहा है, क्योंकि आयरन इसके अंदर बहुत तेज़ी से है, तो एक तरीके से ये मैग्नेटिक फील्ड भी बनाता है जो अर्थ के पास रहती है, जो हम पढ़ेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो इसके बारे में पढ़ेंगे। फिर ये क्या होता है, बहुत गर्म होता है और उसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड भी बनती है, आयरन होता है ये। फिर क्या होता है, डेंसिटी जो होती है वो वेरी करती है कोर की, 12 से लेकर 13, ठीक है, तो 12 या 13 ऐसे रहती है। तो ये पॉइंट्स हमने पढ़े आपके इनर कोर के बारे में। और इसके ऊपर एक आउटर कोर होता है जो कि लिक्विड का बना होता है, बस आप इतना ध्यान रखिएगा, ठीक है। लिक्विड कोर का ही बना होता है, लिक्विड ही होता है और ये सॉलिड होता है, ठीक है। तो ये पॉइंट दोनों आपको याद रखने हैं, और किस चीज़ के बने होते हैं, आयरन और निकल के, तो ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा। फिर एक डिसकंटिन्यूटी करके एक होता है, ऐसे बोलते हैं मोहो डिसकंटिन्यूटी, हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और दो तरह की डिसकंटिन्यूटी होती है, एक होता है मोहो, एक होता है मोहो, एक होता है गटनबर्ग, ठीक है। तो मोहो क्या करता है, क्रस्ट को मेंटल से सेपरेट करता है, जो क्रस्ट है उसको जो मेंटल से सेपरेट करता है उसे बोलते हैं, ऐसी जगह को बोलते हैं मोहो डिसकंटिन्यूटी। बस आप ऐसे ऐसे समझ लो, जैसे मान लो इंडिया को पाकिस्तान से अलग करने वाली कौन सी लाइन है, है ना, जैसे मैकमिलन लाइन है ना, मैकमिलन लाइन है, कौन सी लाइन है, रेडक्लिफ लाइन है, सॉरी, है ना, <laughs> रेडक्लिफ, तो रेडक्लिफ लाइन है, ठीक है, काट देते हैं। तो रेडक्लिफ लाइन इंडिया को पाकिस्तान से अलग करती है, ठीक है। तो जब अलग करती है वह उसी को इसका नाम दे दिया गया, ऐसा तो कुछ है नहीं अलग से, तो बस उसी का नाम दिया हुआ है, मोहोरोविक के डिसकंटिन्यूटी, इसे मोहो डिसकंटिन्यूटी भी बोलते हैं, ऐसे ध्यान रखो। और गुटनबर्ग डिसकंटिन्यूटी क्या होती है, जो मेंटल को आउटर कोर से करती है, अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो ये इस तरीके से रहता है। तो यहाँ पे जो एरिया है, ये जो एरिया है, यहाँ पे जो एरिया दिख रहा है ना आपको, ये तो पूरा मेंटल हो गया। तो ये जो एरिया ना, ये कहलाता है इसके ऊपर एस्थेनोस्फीयर के ऊपर, एस्थेनोस्फीयर के ऊपर भी ये होता है मोहो डिसकंटिन्यूटी। और जो ये एरिया है इसको हम गुटनबर्ग डिसकंटिन्यूटी भी कहते हैं। तो ये जो था हमने आज अर्थ के थोड़ा सा अंदर कैसे है, किस प्रकार से वेव्स बनती हैं, किस प्रकार से अर्थ के अंदर चीज़ें डिवाइडेड हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में पढ़ लिया है। अब यहाँ पे हमारा बन चुका है बेस। अब आगे आने क्लासेस में हम देखेंगे कैसे जो है मैग्नेटिज्म होता है अर्थ के अंदर से, फिर हम देखेंगे कैसे टेक्टोनिक प्लेट्स काम करती हैं, है ना। फिर हम देखेंगे किस प्रकार से जो है डिफरेंट फिजिकल फीचर्स बनते हैं, है ना, जो आपके अलग अलग पहाड़ बन रहे हैं, जो भी वैलीज बन रही हैं, क्यों बन रही हैं, है ना, वो सारी चीज़ें हम देखेंगे आने वाले अपने वीडियोस में। एक दो वीडियोस का होगा वो कंप्लीट हो जाएगा, जियोमॉर्फोलॉजी हमारा कंप्लीट, और जो है इस तरीके से हमारा ये चीज़ कंप्लीट हो जाएगा धीरे धीरे ज्योग्राफी, ठीक है। तो वीडियो मुझे लगता है आपको अच्छा लगा होगा, आशा है यही है, है ना। आपको बहुत सारी चीज़ें नहीं भी पता चली होंगी, हो सकता है आपको बहुत सारी चीज़ें नहीं आती होंगी, वो क्लियर हुई होंगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके मुझे बताइएगा। और आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, thank you so much.